नमस्कार दर्शकों आज हम उत्तर प्रदेश की राज़दानी लखनाओं में ये खुबसूरत अंगुटी बेजने जा रहे हैं ये अंगुटी प्लैटिनम धातों में बनी हुई है और लैब ग्रोन डाइमंड से जड़ी हुई है एक करेट का डाइमंड इसमें लगा हुआ है और लगबग चार ग्रांग जैसा प्लैटिनम धातों इसमें यूज हुआ है और ये पूरी की पूरी अंगुटी तयार हुई है एक लाग रुपई से भी कम दाम है तो हमारे एक क्लैट है उन्हें एक करेट का ही डाइमंड चाहिए था उनका बज़ेट नैच्रल डाइमंड का नहीं था क्योंकि यही सेम अंगुटी अगर हम नैच्रल डाइमंड में बनाते तो यह लगबक साड़े आट से नव लाक के बज़ेट में बनती जो कि उनका बज़ेट नहीं था इसलिए उन्होंने लैप ग्रोंड डाइमंड चुना अब यह डाइमंड चुनने के पहले उन्होंने हमें उनके जो रिक्वार्मेंट सी वह हमें बता दे दी उन्हें डॉट एक करेट याने 1.00 करेट ऐसा साइज नहीं चाहिए था उन्होंने हमें बताया था कि 1.10 करेट के उपर की साइज होनी चाहिए कलर भी उन्हें D या E कलर ही चाहिए था और क्लैरिटी भी वी या VBS 2 ही चाहिए था तो उनके बजट में जो सबसे बड़ी साइज हमें मिल सकती थी वो हमने डाइमंड मार्केट में जाकर पर्सनली इंस्पेक्ट करके जाच कर फिर हमने सिलेक्ट की हर एक डाइमन को इस तरह से हम शेर कार्ट में रख कर उसका कलर सही है या नहीं उसमें कोई टेंज नहीं है ऐसा सब देट कर फिर चुनकर हमने उन्हें वो डाइमन दिया साथ ही में उस डाइमन को हाथ के उपर रख कर उसका फोटो वीडियो वगरे शेयर किया सर्टिफिकेट शेयर किया यह पूरी यह जो अंगूटी है उसमें जो डाइमन जड़ा हुआ है वो लैब ग्रोन डाइमन है आई जी आई सर्टिफाइड डाइमन है एक करेट 17 सैंड उ और VVS2 क्लारेडि का डाइमन है तो यह सबसे पहले हमने डाइमन चुना चुनकर उन्हें दिया और उन्होंने डाइमन कंफर्म किया उसके बाद बारी आई डिजैन की तो उन्होंने एक सिंपल सी रिंग हमें रिंग का फोटो हमारे साथ में शेयर किया और उसके मुताबि हमने एक क्यार करके दिया और उनका कंफर्मेशन डिया अब इसमें उन्हें क्या क्या कस्टमाजेशन चाहिए था वो मैं आपको बताता हूं यह जो जो नाखुन जहां से शुरू होते हैं वो उन्हें थोड़े से रेस चाहिए थे दूसरा चीज है कि उन्होंने जो डिजै यह जो बैंड था यह बैंड की जो विद थी वो उन्हें दो एमेम या उसे ज्यादा चाहिए थी अगर आप यहां पर देखोगे तो उसके बैंड की विद लबबग दो एमेम जैसी होगी तो इसके अलावा यह जो चार नाखुन जो बने हुए है वो नाखुन भी बाग के नाखुन होते हैं उस आकार में उन्हें चाहिए थे यह अगर आप चारों और से अगर आप टिप दिखोगे तो बाग के नाखुन जैसा दिखेगा तो यह पूरी की पूरी रिंग हमने उनके रिक्वायर्मेंट के मुताबिक उनके बजेट में कस्टमाइज करके तैयार की है 15 दिन में यह रिंग बनकर तैयार हुई है और लगबग दो दिन के अंदर यह उन्हें मिल जाएगी शिप्मेंट करने के बाद और यह करती है तब से लेकर उन्हें जब तक पहुंशती है तब तक यह 100% सिक्योर्ड रहती है तो अगर आपको भी ऐसी ही कोई रिक्वायर्मेंट हो तो आप हमारा संपर्क कर सकते हैं वाट्सेप कर सकते हैं 98704 50490 पर और हम एक छोटी सी फी लेते हैं 730 रुपे की और हम आपक करेंगे आपके बजट के मुताविक कौन सा शेप क्या साइज क्या कलर क्लारिटी का कॉंबिनेशन अच्छा लगेगा धातू भी कौन सा यूज कर सकते हो यलो गोल है वाइट गोल है प्लैटिनम है रोज गोल है और आपके मन चाही डिजाइन आप शेर करेंगे उसे हम कस् शेक्षिपिंग करके देंगे थेंगे थेंगे